हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज मैं आपके साथ इस beautiful design की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। ये design, ये पैटर्न बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारा design है। देखिए, इसे आप ladies के cardigan में, gents के sweater में, ब्लैंकेट में, शॉल में, स्टॉल में, किसी भी प्रोजेक्ट में, कैप में, किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। बहुत ही प्यारा, बहुत ही सुंदर design बनकर आएगा। और देखने में ये ऐसे लग रहा है ना, बहुत मुश्किल design होगा, पता नहीं कैसे बनेगा। इतना आसान design है ना, बहुत ज़्यादा इजी पैटर्न है ये। फोर्टी टू, फोर्टी एट, अड़तालीस सिलाइयों का design है। यहाँ से यहाँ तक ये फोर्टी एट रो का पैटर्न है ये हमारा, ठीक है। बहुत ही आसान design है ये। सीधी तरफ से इस तरह से और उल्टी तरफ से ऐसे, दोनों तरफ से ही बहुत सफाई से बनकर आता है ये वाला design. तो इसीलिए ये बोल रही थी कि आप इसे स्टोल या शॉल में भी डाल सकते हो। देखिए ये बहुत सुंदर लगेगा। अगर baby के लिए ब्लैंकेट वगैरह बनाने का सोच रहे हो आप, उसमें भी इसे डाल सकते हो। ये बहुत ही प्यारा बनकर आएगा। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए जो हमें फंदे चाहिए वो बीस के मल्टीपल से, इतना design ये बीस के मल्टीपल से, फिर से देखिए ये यहाँ से यहाँ तक बीस के मल्टीपल से, तो आपने बीस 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 ऐसे फंदे काउंट करते हुए जाना है। लास्ट में आपके दो फंदे एक्स्ट्रा होने चाहिए, एक फंदा यहाँ पर, एक फंदा यहाँ पर, दोनों तरफ एज स्टिच का पैटर्न अच्छे से आपका सेट हो जाएगा। अगर ये बॉर्डर की वीडियो चाहते हो तो ये बॉर्डर की वीडियो भी मेरे चैनल पर है, आप यहाँ वहाँ पर जाकर इसे देख सकते हो। तो सिलाई में मैंने फंदे ले लिए हैं, ट्वेंटी टू फंदे डाले हैं हमने सिलाई में, ठीक है। सीधी तरफ से इस design की फर्स्ट रो आएगी। आप कोई भी बॉर्डर इसमें डाल सकते हो, हर एक बॉर्डर इसमें बहुत ही प्यारा, बहुत सुंदर लगेगा बनकर, क्योंकि थोड़ा सा उभरा उभरा सा ये पैटर्न है। ये हर एक wool में अच्छा लगेगा, ये गोल wool में भी और तीन प्लाई वाली ऊन में भी, ठीक है। इस फर्स्ट फंदे को उतारना है, फिर धागा अपनी तरफ करना है, छह फंदे उल्टे बना लेने हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः फंदे उल्टे बनाने के बाद अब धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब एक फंदा ये, एक फंदा ये, सेकंड फंदे को ऐसे थोड़ा सा लूज करते हुए पहले इसे सीधा बना लेंगे। अब इस आगे वाले फंदे को भी सीधा बनाएंगे, ठीक है। ये दो फंदे बनाने के बाद अब इन दो फंदों को ट्विस्ट करेंगे तो पीछे से पहले सेकंड फंदे में ऐसे सिलाई डालेंगे, इसे सीधा बना लेंगे। अब इस आगे वाले फंदे को भी सीधा बनाएंगे। तो इस तरह से हमने ये चार फंदे ट्विस्ट कर लिए। अब फिर से इन्हीं चार फंदों को जैसे हमने ये ट्विस्ट किए हैं सेम ऐसे ही ट्विस्ट करेंगे। इस फर्स्ट फंदे को छोड़ेंगे, सेकंड फंदे में ऐसे लूज करेंगे, थोड़ा सा सिलाई डालेंगे आगे से, इसे सीधा बना लेंगे। फिर इस आगे वाले फंदे को भी सीधा बनाएँगे। निकाला सिलाई में से दोनों फंदों को। अब इन दो फंदों को भी ऐसे ही फ़र्स्ट फंदे को छोड़ेंगे, सेकंड फंदे में इस तरह से सिलाई डालते हुए इसे सीधा बना देंगे, फिर इस आगे वाले फंदे को भी सीधा बना लेंगे, नॉर्मल ऐसे ही। देखिए इस तरह से, इस तरह से चार फंदे ये, चार फंदे ये, आठ फंदे हमने ट्विस्ट किए। ट्विस्ट करने के बाद धागा अपनी तरफ़ करेंगे, छह फंदे उल्टे बनाएँगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ। अब इसी डिज़ाइन को पूरी सिलाई में आपके जितने भी फंदे हैं ना, सेम इसी डिज़ाइन को आपने बार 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 रिपीट करते जाना है। छह फंदे उल्टे बनाने हैं, फिर चार फंदों को ट्विस्ट करना है, फिर से चार फंदों को ट्विस्ट करना है, फिर से छह फंदे उल्टे। यहाँ पर पूरी रो बनाते हुए आपके बारह फंदे उल्टे आएँगे, फिर ये चार चार फंदे ट्विस्ट होंगे, फिर से बारह फंदे उल्टे आएँगे। स्टार्टिंग और लास्ट में हमारे छः छः फंदे उल्टे आएँगे, ठीक है। अब धागा दूसरी तरफ़ करेंगे, एक फंदा सीधा बना लेंगे। ऐसे करते हुए डिज़ाइन की ये पहली सिलाई हमने पूरी बना ली। अब दूसरी सिलाई बनानी है हमने उल्टी तरफ़ से। तो सेकंड रो में देखिए क्या करेंगे, जो फंदे हमें जैसे ही दिखाई दे रहे हैं सेम आपने वैसे ही बना लेना है। फ़र्स्ट फंदे को उतारना है, धागा दूसरी तरफ़, छह फंदे हमारे ये पहले सीधे, छह फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ़। अब ये आठ फंदे हमारे उल्टे बनेंगे, जिनको हमने ट्विस्ट किया है ना, आठों फंदों को उल्टा बना लेना है। उल्टी तरफ़ में हर एक रो में आपने ऐसे ही बनाना है, जो फंदे आपको जैसे ही दिखाई दे रहे हैं सेम वैसे ही आपने बनाते जाना है, ठीक है। अब छह फंदे सीधे, इन्हीं फंदों को पूरी सिलाई में सेम ऐसे ही आपने दोहराते जाना है। ये लास्ट का फंदा हम उल्टा बना लेंगे। ऐसे करते हुए डिज़ाइन की दूसरी सेकंड रो हमने कंप्लीट कर ली है। अब थर्ड रो बनानी है हमने इस डिज़ाइन की, जो पूरी आपने सीधी सीधी बना लेनी है। थर्ड रो में कोई भी डिज़ाइन नहीं डलेगा, ये पूरी रो सीधी सीधी बनेगी। देखिए इस तरह से ये दो सिलाइयाँ बनी हमारी, फिर उसके बाद एक रो पूरी सीधी और एक उल्टी बनेगी, तो उसी से ये वाला डिज़ाइन डलेगा हमारा, ठीक है। तो एक रो पूरी सीधी और एक रो पूरी उल्टी बना लेते हैं। चार सिलाइयाँ डिज़ाइन की बनाने के बाद अब ये पांचवी सिलाई है हमारी। फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे। पहले छह फंदे उल्टे बनाए थे, अब पांच फंदे उल्टे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच फंदे उल्टे बनाने के बाद अब धागा दूसरी तरफ कर लेंगे। अब ये उल्टा फंदा और ये सीधा फंदा, इन दोनों को ट्विस्ट करेंगे। ये सीधे फंदे में ऐसे स्लाइड डालते हुए हमने इसे सेकंड फंदे को थोड़ा सा लूज किया। अब इसे पहले सीधा बना लेंगे। देखिए ऐसे इसे सीधा बनाया, फिर ये आगे वाले फंदे को भी सीधा बना लिया इस तरह से। देखिए ये वाला फंदा ये आगे आ गया, आगे वाला ये पीछे आ जाता है इस तरह से। अब इन दो फंदों को भी ट्विस्ट करना है तो पीछे से पहले सेकंड फंदे में इस तरह से स्लाइड डालते हुए इसे सीधा बना लिया हमने। अब इस आगे वाले फंदे को भी सीधा बना लेंगे। तो इस तरह से ये चारों फंदे ट्विस्ट हो गए। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे, एक दो, फिर धागा दूसरी तरफ कर लेंगे। अब फिर से एक फंदा ये, एक फंदा ये, दोनों को ट्विस्ट करना है। सेकंड फंदे में ऐसी सिलाई डालते हुए थोड़ा सा लूज करेंगे, फिर इसे सीधा बना लेंगे, फिर आगे वाले फंदे को भी सीधा बनाएंगे। दोनों फंदे निकाले। अब ये वाला सीधा फंदा उल्टा फंदा ट्विस्ट करेंगे तो पीछे से सिलाई डालेंगे सेकंड फंदे में, पहले इसे सीधा बनाएंगे, फिर आगे वाले फंदे को भी सीधा बना लेंगे इस तरह से। फिर धागा अपनी तरफ, ये एक दो तीन चार पांच फंदे उल्टे। अब इन्हीं फंदों को पूरी सिलाई में बार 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 रिपीट करना है। पांच फंदे उल्टे बनाने हैं। फिर वही चार फंदों को जैसे हम यहाँ पर ट्विस्ट किया था फर्स्ट रो में, वैसे ही हमने यहाँ फिफ्थ रो में इसे ट्विस्ट कर लिया है। फिर बीच में ये दो फंदे उल्टे आएंगे, फिर से इन्हीं चार फंदों को ट्विस्ट करेंगे। यहाँ पर रिपीट करते समय आपके दस फंदे उल्टे आएंगे, ठीक है। दस फंदे उल्टे आने के बाद यही हमारे ये वाले बीच वाले फंदे बनेंगे, फिर से ये दस फंदे उल्टे। हर बार ये आपके कैसे चलती जाए चलेगा design देख लीजिए। आपके ये वाले ना, ये वाले design वाले बीच वाले फंदे ये उल्टे बढ़ते जाएंगे और ये वाले जो फंदे हैं हमारे, जो हमने फर्स्ट रो में आपने बारह बनाए थे, अब फिफ्थ रो में ये दस बनेंगे, फिर आठ बनेंगे, ऐसे ही ये कम होते जाएंगे, ठीक है। फंदे आपके ये लास्ट के फंदे को धागा दूसरी तरफ करते हुए सीधा बनाएंगे। तो इस तरह से करते हुए design की पांचवी सिलाई हमने पूरी बना ली है। अब छठी सिलाई बना रहे हैं हम उल्टी तरफ से। तो छठी सिलाई में जैसे फंदे दिखाई दे रहे हैं सेम वैसे ही बना लेंगे, धागा दूसरी तरफ करते हुए। ये पहले तो पांच फंदे हम सीधे बनाएंगे, फिर धागा अपनी तरफ चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार, फिर धागा दूसरी तरफ ये दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ ये एक दो तीन चार फंदे उल्टे, फिर धागा दूसरी तरफ पांच फंदे सीधे।
इन्हीं ट्वेंटी फंदों को आपने पूरी सिलाई में बार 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 रिपीट करते जाना है। पहले पाँच फंदे सीधे बनाने हैं, फिर चार फंदे उल्टे, फिर दो फंदे सीधे, फिर से चार फंदे उल्टे, पाँच फंदे सीधे। लास्ट में देखिए ये धागा अपनी तरफ़ करते हुए एक फंदा उल्टा बना लेंगे। ऐसे करते हुए design की छठी सिलाई पूरी बनाएँगे। अब सेवन्थ और एट्थ रो हमारी पूरी एक सिलाई सीधी और एक रो उल्टी बनेगी, ठीक है? design में देखिए ऐसे ही होता जाएगा, दो सिलाइयों का design डलेगा, फिर दो सिलाइयाँ सीधी उल्टी, फिर से दो सिलाइयों का design, दो सिलाइयाँ सीधी उल्टी, सेम ऐसे ही डलेगी। तो ये सीधी उल्टी रो पहले बना लेते हैं। design की नौवीं सिलाई, फ़र्स्ट फंदे को उतारिए, धागा अपनी तरफ़ करेंगे। अब ये एक, ये दो, ये तीन, ये चार फंदे हम उल्टे बनाएँगे, फिर धागा दूसरी तरफ़ कर लेंगे। अब फिर से फंदों को ट्विस्ट करना है। सेकंड फंदे को पहले थोड़ा सा इस तरह से लूज करना है, फिर पहले सेकंड फंदे को आगे से बना लेना है हमने सीधा, फिर ये पहले फंदे को भी सीधा बना लेंगे। अब इन दोनों फंदों को सिलाई में से ऐसे निकाल देंगे, देखिए इस तरह से। अब फिर से फंदों को ट्विस्ट करना है तो पीछे से पहले इस सेकंड फंदे में सिलाई डालते हुए इसे सीधा बना लेंगे। अब इस आगे वाले फंदे को भी सीधा बना लेंगे इस तरह से। चार फंदे ये ट्विस्ट करने के बाद धागा अपनी तरफ़ करेंगे। अब ये चार फंदे उल्टे बनाएँगे, देखिए बीच में एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागा दूसरी तरफ़ करेंगे, फिर इन दो फंदों को ट्विस्ट करेंगे, आगे से सिलाई डालेंगे सेकंड फंदे में, पहले इसे सीधा बना लेंगे, फिर ये पहले फंदे को, आगे वाले फंदे को भी सीधा बनाएँगे, निकाल देंगे। अब फिर से फंदों को ट्विस्ट करना है, ये वाला फंदा यहाँ और इसे यहाँ लेके आना है, तो पीछे से सिलाई डाल लेनी है। सेकंड फंदे को पहले सीधा बनाएँगे, फिर ये आगे वाले फंदे को भी सीधा बना लेंगे, ठीक है। ट्विस्ट करने का तरीका सेम टू सेम वैसे ही है, जैसे फ़र्स्ट रो में चलाया वैसे ही आगे design में चलता जाएगा। बस ये बीच में उल्टे फंदे कभी बढ़ेंगे कभी कम होंगे, इस बात का आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। धागा अपनी तरफ़ करेंगे, ये चार फंदे हमारे उल्टे आएँगे। अब देख लीजिए design में कैसे होगा। चार फंदे उल्टे बनाएँगे, फिर चार फंदों को ट्विस्ट करेंगे, फिर से ये बीच में चार फंदे उल्टे, फिर चार फंदों को ट्विस्ट किया, फिर ये चार फंदे उल्टे। design को रिपीट करते समय आपके ये बीच में आठ फंदे उल्टे आएँगे, ठीक है। अब ये लास्ट का फंदा सीधा बनाएँगे और उल्टी तरफ़ से जो फंदे जैसे दिखाई दे रहे हैं सेम वैसे ही उन्हें रिपीट करते जाएँगे। तो फ़र्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा दूसरी तरफ़, चार फंदे पहले सीधे बना लेंगे, फिर धागा अपनी तरफ़ चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, फिर धागा दूसरी तरफ़ चार फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ़ चार फंदे उल्टे, फिर धागा दूसरी तरफ, ये एक, दो, तीन, चार फंदे सीधे, लास्ट का फंदा उल्टा, ठीक है। सेम इसी तरह से पूरी रो बनाकर कंप्लीट करने के बाद अब एक रो सीधी और एक रो उल्टी बना लेंगे। डिज़ाइन की बारह सिलाइयाँ कंप्लीट होने के बाद ये तेरहवीं सिलाई है सीधी तरफ से, तो फर्स्ट फंदे को उतारते हुए धागा अपनी तरफ कर लेंगे। अब ये एक, ये दो, ये तीन फंदे हम उल्टे बनाएंगे, ठीक है। फिर धागा दूसरी तरफ कर लेंगे। अब ये उल्टा फंदा सीधा फंदा, सीधे फंदे में देखिए सेकंड फंदे में पहले ऐसे सिलाई को डालते हुए लूज करना है आपने, पहले तो इसे सीधा बना लेना है, फिर ये आगे वाले फंदे को भी आपने सीधा बना लेना है पहले, ठीक है। फिर इन दो फंदों को फिर से ट्विस्ट करना है, तो पीछे से पहले सेकंड फंदे को ऐसे थोड़ा सा लूज करेंगे, इसे पहले सीधा बना लेंगे। अब ये आगे से इस फंदे को भी लूज करते हुए सीधा बनाएंगे इस तरह से। फिर धागा अपनी तरफ करते हुए अब ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः फंदे उल्टे बना लेंगे, ठीक है। छः फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा दूसरी तरफ, अब फिर से चार फंदों को ट्विस्ट करना है। सेकंड फंदे को थोड़ा सा आगे से सिलाई डालते हुए लूज करेंगे, इसे पहले हम सीधा बना लेंगे। अब ये आगे वाले फंदे को भी सेम ऐसे ही सीधा बना लेंगे। इन दोनों को छोड़ा, अब पीछे से सिलाई डालनी है सेकंड फंदे में, इसे थोड़ा सा लूज कर लेंगे और सीधा बना लेंगे। फिर आगे वाले फंदे को भी इस तरह से सीधा बनाएंगे। ये चारों फंदों को इस तरह से बनाने के बाद फिर ये तीन फंदे उल्टे रिपीट करते समय आपके बीच में छह फंदे उल्टे आएंगे यहाँ पर, ठीक है। फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, चार फंदों को ट्विस्ट करेंगे, छह फंदे उल्टे बनाएंगे, चार को ट्विस्ट करेंगे, फिर से ये तीन फंदे उल्टे। अब लास्ट का ये एक फंदा सीधा। इस तरह से करते हुए डिजाइन की तेरहवीं सिलाई हमने पूरी बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब चौदहवीं सिलाई बनानी है हमने उल्टी तरफ से। तो चौदहवीं सिलाई में देखिए क्या करना है, पहले फंदे को उतारना है, धागा दूसरी तरफ, तीन फंदों को सीधा बनाएंगे, एक, दो, तीन। फिर धागा अपनी तरफ, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, धागा दूसरी तरफ, ये बीच में छह फंदे सीधे। फिर धागा अपनी तरफ, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, धागा दूसरी तरफ, ये बीच में तीन फंदे सीधे और ये एक फंदा उल्टा, इस तरह से, ठीक है। Design की चौदहवीं सिलाई बनाने के बाद अब पंद्रहवीं रो बनानी है सीधी तरफ से, जो पूरी आपकी सीधी होगी और सोलहवीं सिलाई पूरी उल्टी। ये दो रो बना लेते हैं पहले। Design की सोलह सिलाइयाँ हमारी कंप्लीट हो गई हैं। अब ये सतारहवीं सिलाई है हमारी सीधी तरफ से, तो देख लीजिए कैसे करना है। फर्स्ट फंदे को उतार लेना है, धागा अपनी तरफ करना है, दो फंदों को पहले उल्टा बना लेंगे, दो फंदे उल्टे बनाए, फिर धागा दूसरी तरफ। अब फिर से फंदों को हमने ट्विस्ट करना है, तो सेकंड फंदे को ऐसे सिलाई डालते हुए लूज कर लेंगे। पहले तो इसे सीधा बना लेंगे, फिर ये आगे वाले फंदे को भी सीधा बनाएंगे और दोनों को निकाल देंगे। अब फिर से इन दो फंदों को ट्विस्ट करेंगे तो पीछे से सिलाई डालेंगे, पहले इसे सीधा बना लिया, फिर ये आगे वाले फंदे को भी सीधा बना लेंगे। चारों फंदे ट्विस्ट करने के बाद धागा अपनी तरफ करेंगे। अब ये हमारे आठ फंदे उल्टे बनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। ये आठ फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा दूसरी तरफ करना है। अब फिर से इन चार फंदों को ट्विस्ट करना है, तो इस तरह सेकंड फंदे को पहले लूज करेंगे आगे से और इसे सीधा बनाएंगे। अब पहले फंदे को भी सीधा बनाने के बाद दोनों को सिलाई में से ऐसे निकाल देंगे। अब ये दो फंदे भी ट्विस्ट करने हैं, तो पीछे से सेकंड फंदे में सिलाई डालते हुए पहले उसे सीधा बना लेंगे, फिर ये आगे वाले फंदे को भी सीधा बनाएंगे, तो इन दोनों को सिलाई में से निकाल देंगे इस तरह से। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, धागा अपनी तरफ करते हुए ये एक, ये दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, ये लास्ट का फंदा सीधा। तो इस रो में देखिए पहले स्टार्टिंग के दो फंदे उल्टे बनाएंगे, चार फंदों को सेम उसी मेथड से हमने ट्विस्ट किया, बीच में ये आठ फंदे उल्टे बनाए, फिर से चार फंदों को ट्विस्ट किया, दो फंदे उल्टे रिपीट करते समय आपके यहाँ चार फंदे उल्टे आएंगे, ठीक है। फिर से ये वाला design डलेगा, फिर से ये चार फंदे उल्टे, लास्ट का फंदा सीधा। अब उल्टी तरफ से देखिए ये अठारहवीं रो है design की। फर्स्ट फंदे को उतारिए, धागा दूसरी तरफ करते हुए दो फंदे हम पहले सीधे बना लेंगे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे। अब ये चार फंदे उल्टे, फिर धागा दूसरी तरफ करते हुए ये बीच में हमारे आठ फंदे सीधे, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात और ये आठ। आठ फंदे सीधे बनाने के बाद फिर से चार फंदे उल्टे, फिर धागा दूसरी तरफ दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा। रिपीट करते समय आपके यहाँ पर चार फंदे सीधे आएंगे, ठीक है। सेम ऐसे ही आपने पूरी रो कंप्लीट कर लेनी है। अब उन्नीसवीं और बीसवीं सिलाई देखिए, ये सीधी तरफ से सीधी और उल्टी तरफ से उल्टी बना लेंगे पहले। इक्कीसवीं सिलाई सीधी तरफ से, फर्स्ट फंदे को उतारते हुए धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा पहले उल्टा बना लेंगे। अब धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब ये फंदा ये फंदा आगे से सिलाई डालेंगे। पहले तो इस फंदे को सीधा बना लेंगे, सेकंड फंदे को, फिर आगे वाले इस फर्स्ट फंदे को भी सीधा बनाएंगे। अब इन दोनों फंदों को ऐसे सिलाई में से निकाल देंगे, ठीक है। अब इन दो फंदों को ट्विस्ट करना है तो पीछे से सिलाई डाल लेनी है इस फंदे में। पहले इसे सीधा बनाया, फिर इस आगे वाले फंदे को भी सीधा बना लेंगे इस तरह से। धागा अपनी तरफ करते हुए ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ और ये दस फंदे हमारे उल्टे इस तरह से। दस फंदे उल्टे बनाने के बाद फिर से इन चार फंदों को ट्विस्ट करना है। फर्स्ट फंदे को छोड़ेंगे, इस सेकंड फंदे को थोड़ा सा ऐसे लूज करते हुए पहले सीधा बना लेंगे, फिर इस आगे वाले फंदे को भी सीधा बनाएंगे इस तरह से, ठीक है। अब इन दो फंदों को ट्विस्ट करेंगे तो पीछे से सिलाई डालेंगे पहले इस फंदे में, इसे सीधा बनाएंगे। अब ये आगे वाले फंदे को भी सीधा बना लेंगे इस तरह से। धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा। अब देखिए इस पूरी रो में हमने ऐसे ही करते जाना है। एक फंदा उल्टा बनाएंगे, चार फंदों को ट्विस्ट करेंगे, दस फंदे उल्टे बनाएंगे, फिर से इन चार फंदों को ट्विस्ट करेंगे, एक फंदा उल्टा। रिपीट करते समय बीच में आपके ये दो फंदे उल्टे आएंगे। अब उल्टी तरफ से देख लीजिए, उल्टी तरफ से भी सेम वैसे ही रो डलेगी। देखिए बिल्कुल आसान है। फर्स्ट फंदे को उतारना है, धागा दूसरी तरफ, फिर एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, फिर धागा दूसरी तरफ, दस फंदे सीधे। दस फंदों को ऐसे ही सेम हमने सीधा बना लेना है। फिर धागा अपनी तरफ, चार फंदे हम उल्टे बना लेंगे।
फिर एक फंदा सीधा और एक उल्टा। ऐसे करते हुए डिज़ाइन की पूरी रो बनाएँगे। अब सीधी तरफ़ से जैसे दो रो हमने डिज़ाइन की बना ली ना ये, अब क्या करना है, दो रो सेम वैसे ही सीधी और उल्टी। सीधी तरफ़ से पूरी रो सीधी और उल्टी तरफ़ से पूरी रो उल्टी, ऐसे सिंपल बस सीधी सीधी बनाते जाएँगे और एक रो सिंपल उल्टी उल्टी। रो पच्चीस हमारी ट्वेंटी फाइव रो है ये, ठीक है। फ़र्स्ट फंदे को उतारेंगे। अब यहाँ पर उल्टा फंदा हमारे पास कोई नहीं बचा है, ये एक ही है जिसे हमने ट्विस्ट कर लेना है। फ़र्स्ट फंदे को छोड़ना है, सेकंड फंदे में इस तरह से सिलाई डालते हुए लूज करेंगे। अब इसे यहाँ पर सीधा बना लेंगे और ये पहले फंदे को भी सीधा बनाएँगे। इस तरह से निकाला। अब इन दो फंदों को ट्विस्ट करेंगे तो पीछे से सिलाई डाल लेंगे, इस फंदे में लूज करेंगे थोड़ा सा और इसे भी आगे वाले फंदे को भी सीधा बना लेंगे, ठीक है। ट्विस्ट करने का सेम टू सेम वही तरीका है, पूरे पैटर्न में सेम वैसे ही चलता जाएगा। आप धागा अपनी तरफ़ करेंगे, अब ये बारह फंदे हमारे उल्टे बनेंगे। इन बारह फंदों को हमने उल्टा बना लेना है, देखिए इस तरह से। फिर धागा दूसरी तरफ़ करेंगे। अब फिर से इन चार फंदों को ट्विस्ट करेंगे, सेकंड फंदे में इस तरह सिलाई डालेंगे, आगे थोड़ा सा लूज कर लेंगे, बनाने में थोड़ा सा इजी रहता है। पहले इसे सीधा बना लिया, फिर इसे सीधा बनाया, दोनों को निकाल दिया। अब इन दो फंदों को भी ट्विस्ट करना है तो पीछे से सिलाई को डालना है सेकंड फंदे में। पहले इसे सीधा बनाया, अब आगे से इस फ़र्स्ट फंदे में सिलाई डालते हुए इसे भी सीधा बना लेंगे, लास्ट का फंदा सीधा। सेम ऐसे ही पूरी रो बनाते जाएँगे आप, ठीक है। पहले फ़र्स्ट फंदा तो उतार लिया, ये तो एस स्टिच का है। फिर चार फंदों को हमने ट्विस्ट किया, बीच में ये बारह फंदे उल्टे बनाए, फिर से चार फंदों को ट्विस्ट किया। रिपीट करते समय अब उल्टा फंदा यहाँ पर कोई नहीं आएगा, फिर से आपने चार फंदों को ट्विस्ट करना है, बारह फंदे उल्टे, फिर से चार फंदों को ट्विस्ट करना है, ठीक है। उल्टी तरफ़ से फ़र्स्ट फंदे को उतार लेना है, चार फंदे आपने उल्टे बना लेने हैं। फिर चार फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा दूसरी तरफ, अब बारह फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ, ये एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे और लास्ट का फंदा भी उल्टा। ठीक है, अब सीधी तरफ से पूरी रो एक सीधी और एक रो उल्टी, ये दो सिलाइयां आप बनाकर कंप्लीट कर लेनी है पहले। ट्वेंटी एट रो कंप्लीट हो गई हैं। अब उनतीसवीं रो है ये हमारी। ठीक है, इस फर्स्ट फंदे को उतारना है, धागा अपनी तरफ कर लेना है, एक फंदा पहले उल्टा बना लेंगे। एक फंदा उल्टा बनाने के बाद अब धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब इन दो फंदों को हमने ट्विस्ट करना है ऐसे। सेकंड फंदे को पहले लूज करना है थोड़ा सा, आगे से सिलाई डालते हुए सीधा बना लेना है। अब इस फंदे को भी सीधा बना लेंगे इस तरह से, दोनों को निकाल दिया। अब फिर से पीछे से पहले सेकंड फंदे को ऐसे सिलाई डालते हुए सीधा बनाएंगे, फिर आगे वाले फंदे को भी सीधा बना लेंगे। ठीक है, आधा design हमारा बन गया है। जिस तरह से ये design हमारा खुला है इसी तरह से हमने ये बंद करना है। एक बार मैं दिखाती हूँ आपको, देखिए इस तरह से, जिस तरह से ये वाली डब्बी देखिए, ये हमारी इस तरह से ऐसे खुली है ना, सेम वैसे ही ये वाली डब्बी हमारी इस तरह से बंद होगी अब। ठीक है, तो चार फंदों को ट्विस्ट किया, फिर धागा अपनी तरफ कर लिया। अब ये दस फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ और ये दस। अब धागा दूसरी तरफ कर लेंगे। अब इन दो फंदों को ट्विस्ट करेंगे, आगे वाले फंदे में ऐसे सिलाई डालेंगे, लूज किया, पहले इसे सीधा बना लिया, फिर इस आगे वाले फंदे को भी सीधा बनाएंगे। इन दोनों को बनाने के बाद अब इन दो फंदों को ट्विस्ट करना है तो पीछे से सिलाई डालनी है। पहले सेकंड फंदे में इसे सीधा बना लेंगे, फिर ये आगे वाले फंदे को भी सीधा बना लेंगे। इन चार फंदों को ट्विस्ट करने के बाद धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे। अब इन्हीं बीस फंदों को पूरी सिलाई में आपने रिपीट करते जाना है। एक फंदा उल्टा बनाना है, चार फंदों को ट्विस्ट कर लेना है, दस फं-, दस फंदे उल्टे बनाएंगे, चार फंदों को ट्विस्ट करेंगे, फिर से ये एक फंदा उल्टा। रिपीट करते समय यहाँ पर आपके ये दो फंदे उल्टे आएंगे। ठीक है, पैटर्न में धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा। अब उल्टी तरफ से पहले फंदे को उतारा, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा हम सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, फिर धागा दूसरी तरफ, दस फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। फिर धागा अपनी तरफ चार फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। अब ये लास्ट का फंदा एज स्टिच का उल्टा बनाएंगे। ऐसे ही उल्टी तरफ से पूरी रो बनाकर आपने कंप्लीट कर लेनी है। फिर सीधी तरफ से आपने क्या करना है, देखिए पूरी रो सीधी और एक रो उल्टी बना लेनी है। रो थर्टी थ्री फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे। एक फंदा ये उल्टा बनाया था पहले, अब ये एक फंदा और उल्टा। स्टार्टिंग में हमारे दो फंदे उल्टे आएंगे। दो फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब एक फंदा ये, एक ये, इन दोनों को ट्विस्ट करना है। फर्स्ट फंदे को छोड़ेंगे, सेकंड फंदे को थोड़ा सा इस तरह से लूज करते हुए पहले इसे सीधा बना लेंगे, फिर ये आगे वाले फंदे को भी सीधा बनाएंगे इस तरह से। अब इन दो फंदों को ट्विस्ट करना है तो पीछे से सिलाई डालेंगे पहले सेकंड फंदे में, इसे सीधा बनाया। अब आगे वाले इस फंदे को भी सीधा बनाएंगे, दोनों को निकाल देंगे। निकालने के बाद धागा अपनी तरफ करेंगे, आठ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। आठ फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक फंदा ये, एक ये, दोनों में आ, दूसरे फंदे में सिलाई डालेंगे आगे से। पहले इसे सीधा बना लेंगे, फिर इस फंदे को सीधा बनाएंगे। अब सेम वैसे ही इन दोनों फंदों को पीछे से देखिए सेकंड फंदे में सिलाई डालते हुए ट्विस्ट कर लेंगे। पहले इसे सीधा बनाया, फिर आगे वाले फंदे को भी सीधा बना लिया। धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। अब इसी डिज़ाइन को पूरी सिलाई में आपने रिपीट करना है। दो फंदे उल्टे बनाएंगे, चार फंदों को ट्विस्ट करेंगे, बीच में ये हमारे दो, चार, छः, आठ फंदे उल्टे, फिर चार फंदों को ट्विस्ट किया, फिर दो फंदे उल्टे, लास्ट में ये हमारा एक फंदा सीधा। इस तरह से पूरी रो बनाकर हमने कंप्लीट कर लेनी है। फिर फर्स्ट फंदे को उतारना है, धागा दूसरी तरफ कर लेना है। अब ये दो फंदे हम सीधे बना लेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, फिर धागा दूसरी तरफ, आठ फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, फिर धागा अपनी तरफ, एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा। इस तरह से करते हुए डिज़ाइन की पूरी रो बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। अब सीधी तरफ से एक रो सीधी और एक रो उल्टी तरफ से उल्टी बना लेंगे। थर्टी सेवन रो सीधी तरफ से। फर्स्ट फंदे को पहले हमने उतार लेना है, फिर धागा अपनी तरफ करना है, फिर ये एक, ये दो, ये तीन फंदे उल्टे बना लेंगे। तीन फंदे उल्टे बनाने के बाद अब धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब इस फर्स्ट फंदे को छोड़ेंगे, सेकंड फंदे में आगे से सिलाई डालते हुए पहले इसे सीधा बना लेना है, फिर इस फर्स्ट फंदे को भी सीधा बनाएंगे। ठीक है, दोनों फंदों को निकाला। अब पीछे से सिलाई डालेंगे, पहले इस सेकंड फंदे में इसे सीधा बनाया, फिर इस फर्स्ट फंदे को भी सीधा बना लेंगे। दोनों को निकाला, धागा अपनी तरफ। अब ये छह फंदे उल्टे, दो, तीन, चार, पाँच, छः, फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब ये उल्टा फंदा सीधा फंदा सेकंड फंदे में आगे से सिलाई डालेंगे, पहले तो इसे सीधा बना लेंगे, फिर ये आगे वाले फंदे को भी सीधा बनाएंगे। ठीक है, अब फिर से इन दो फंदों को ट्विस्ट करना है, तो पीछे से पहले सेकंड फंदे में सिलाई डालते हुए इसे सीधा बनाएंगे, फिर ये फर्स्ट फंदे को भी सीधा बना लेंगे, दोनों को निकालेंगे। चार फंदे ये ट्विस्ट करने के बाद धागा अपनी तरफ कर लेंगे। अब ये एक, ये दो, ये तीन फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। इस तरह से करते हुए अपने डिज़ाइन की पूरी रो बनानी है। स्टार्टिंग में पहले तीन फंदे उल्टे, फिर चार फंदों को ट्विस्ट करेंगे, बीच में छह फंदे उल्टे, फिर चार फंदों को ट्विस्ट करेंगे, फिर तीन फंदे उल्टे। रिपीट करते समय यहाँ पर आपके छह फंदे उल्टे हो गए। अब उल्टी तरफ से फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा दूसरी तरफ कर लेंगे, छह फंदे पहले सीधे बना लेंगे, एक, दो, तीन, सॉरी तीन फंदे पहले सीधे बना लेंगे, फिर धागा अपनी तरफ चार फंदे उल्टे, फिर धागा दूसरी तरफ छह फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, फिर धागा दूसरी तरफ ये एक, दो, तीन फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा। ठीक है, उल्टी तरफ से पहले तीन फंदे सीधे, फिर चार फंदे उल्टे, फिर छह फंदे सीधे, चार फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे। ऐसे ही करते हुए पूरी रो बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। अब यहाँ पर पूरी एक रो हमारी सीधी और एक रो उल्टी डलेगी, तो पहले वो बना लेते हैं। डिज़ाइन की चालीस लाइयाँ, फोर्टी रो पूरी कंप्लीट हो गई हैं। अब ये इकतालीसवीं सिलाई है, फोर्टी वन। ठीक है, फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा अपनी तरफ कर लेंगे। अब ये एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे बनाएँगे। चार फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा दूसरी तरफ़ करेंगे। अब इन चार फंदों को हमने फिर से ट्विस्ट करना है। फ़र्स्ट को छोड़ना है, सेकंड फंदे में इस तरह थोड़ा सा लूज कर लेंगे इसे। आगे से सिलाई डालते हुए इसे पहले सीधा बना लेंगे, फिर इस फ़र्स्ट फंदे को भी सीधा बना लेंगे। फिर इन दो फंदों को ट्विस्ट करना है तो पीछे से सिलाई डाल लेनी है सेकंड फंदे पे, पहले इसे सीधा बनाएँगे, फिर ये आगे वाले फंदे को भी सीधा बनाएँगे। ऐसे करते हुए इन चार फंदों को ट्विस्ट करेंगे, धागा अपनी तरफ़ चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, फिर धागा दूसरी तरफ़ कर लेंगे। अब ये फ़र्स्ट फंदे को छोड़ेंगे, सेकंड फंदे को थोड़ा सा इस तरह से लूज करते हुए आगे से सिलाई डालते हुए पहले सीधा बना लेंगे, फिर इस आगे वाले फंदे को भी सीधा बना लेंगे। अब इन दो फंदों को ट्विस्ट करना है तो पीछे से सिलाई डाल लेनी है। पहले सेकंड फंदे में इसे सीधा बना लिया, फिर इस आगे वाले फंदे को भी सीधा बनाएँगे, ठीक है। ये चारों फंदों ट्विस्ट करने के बाद धागा अपनी तरफ़, फिर ये चार फंदे उल्टे रिपीट करते समय आपके यहाँ पर आठ फंदे उल्टे हो चुके हैं, ठीक है। तो इसी तरह से करते हुए design की पूरी रो बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। स्टार्टिंग के पहले आपने चार फंदे उल्टे बनाने हैं, चार फंदों को ट्विस्ट करना है, फिर से आपके चार फंदे उल्टे, चार फंदों को ट्विस्ट करेंगे, चार फंदे उल्टे, लास्ट का फंदा ये सीधा। ये पूरी रो कंप्लीट करने के बाद अब उल्टी तरफ़ से हमने जो सिलाई बनानी है तो वो देख लीजिए। इस फ़र्स्ट फंदे को उतारिए, धागा दूसरी तरफ़। अब ये एक, दो, तीन, चार फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ़, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, फिर धागा दूसरी तरफ़, एक, दो, तीन, चार फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ़, एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे, फिर धागा दूसरी तरफ़, एक, दो, तीन, चार फंदे सीधे, लास्ट का फंदा उल्टा। सेम इसी तरह से पूरी रो आपने बनाकर रिपीट कर लेनी है। चार फंदे सीधे, चार उल्टे, चार सीधे, चार उल्टे, चार सीधे। ये वाली रो बहुत इजी है, सेम ऐसे ही बनती जाएगी। अब आपने क्या करना है, एक रो पूरी सीधी और एक रो पूरी उल्टी। मैं फिर से आपको बताती हूँ, मैंने कई बार आपको design में बता ही दिया है पहले भी कि दो सिलाइयों में design डलता है सीधी और उल्टी तरफ से, फिर दो सिलाइयाँ सिंपल बनती है, सीधी तरफ से सीधी, फिर उल्टी तरफ से उल्टी, ठीक है। रो पैंतालीस, फोर्टी फाइव रो है ये हमारी। फर्स्ट फंदे को उतारना है, फिर धागा अपनी तरफ कर लेना है। अब ये एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे हमारे उल्टे। पांच फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा दूसरी तरफ करना है। अब फिर से ये चार फंदों को ट्विस्ट कर लेना है। फर्स्ट फंदे को छोड़ना है, सेकंड फंदे को इस तरह से थोड़ा सा लूज करते हुए पहले सीधा बना लेंगे, अब इस आगे वाले फंदे को भी इस तरह से सीधा बनाएँगे। ये दो फंदे ट्विस्ट हो गए। अब फिर से दो फंदों को ट्विस्ट करेंगे, पीछे से सिलाई डाल लेंगे इस फंदे में। ऐसे सीधा बनाया, इसे भी सीधा बना लेंगे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, ये बीच के दो फंदे हमारे उल्टे, धागा दूसरी तरफ। अब सेकंड फंदे को ऐसे थोड़ा सा लूज करते हुए पहले सीधा बनाएंगे, फिर ये आगे वाले फंदे को भी सीधा बना देंगे इस तरह से। अब इन दो फंदों को ट्विस्ट करेंगे तो पीछे से सिलाई डाल लेंगे इस फंदे में, पहले इसे सीधा बनाया, फिर ये आगे वाले फंदे को भी सीधा बनाएंगे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे। अब ये एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे उल्टे और ये एक फंदा सीधा। रिपीट करते समय यहाँ पर आपके दस फंदे उल्टे आएंगे बीच में, ठीक है। पहले स्टार्टिंग के पांच फंदे उल्टे, चार फंदों को ट्विस्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, चार फंदों को ट्विस्ट करेंगे, पांच फंदे उल्टे। अब उल्टी तरफ से हमने सेम वैसे ही रो को बनाते जाना है जैसे हम design बना रहे हैं। फर्स्ट फंदे को उतारना है, धागा दूसरी तरफ। अब ये एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, फिर से एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, लास्ट में ये पांच फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा। अब क्या करना है, दो रो design की बन गई तो दो रो पूरी, एक रो सीधी और एक रो उल्टी बना लेनी है हमने। Design की 44 रो बनकर कंप्लीट हो गई हैं। अब यहाँ पर आपने क्या करना है, फर्स्ट रो से इसे स्टार्ट करना है। फर्स्ट रो मतलब कि पहले फंदे को उतार लेंगे, फिर छह फंदे उल्टे, फिर इन चार फंदों को ट्विस्ट करेंगे, फिर से इन चार फंदों को ट्विस्ट करेंगे, फिर यहाँ पर छह फंदे उल्टे, ठीक है। जैसे हमने फर्स्ट रो बनाई थी ना, बिल्कुल वैसे ही फर्स्ट रो से design को स्टार्ट कर देंगे। तो इस तरह से बहुत ही प्यारा, बहुत ही beautiful design आपका रेडी हो जाएगा बनकर। देखिए इस तरह से सेम वैसे ही है ना, कितना प्यारा design. तो अगर आज की वीडियो आपको मेरी पसंद आई हो, मेरा बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ Channel को ज़रूर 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 सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं फिर मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice day.